हेलो दोस्तों आप जो मैं वीडियो में डिसस करने वाला हूं related to SYB.com auditing से है SAM4 so important questions क्या रहेंगे and most important कैसे आपको study करना है जिससे आपका केटी ना लगी and आप अच्छे mark score कर सको so सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा we have to see the paper pattern as you can see here 100 mark का paper रहता है जिसमें से 20 mark objectives बाकी कहा रहते तहरी रहते है so आपको कैसे study करना है इस question के हिसाब से आपको क्या करना study करना है अब आपको समझ में आ गया 20 mark objectives है बाकी question answer है and options कितने रहेंगे a b a b करके options a b c d option और करके options रहता है that means 4 question में से आपको 2 question attempt करना है अब paper pattern आपने देख लिया इस paper pattern के साब से आपको study करना है तो कैसे आप study करोगे आपको स्थी पहले क्या करना है 2 से 3 unit पर study करना है बाद में क्या करना है आपको बाकी others study करना है so उसके लिए जो है you have to see the syllabus अभी आपको यहापर syllabus दिख रहा होगा उस syllabus में से आपको क्या करना है minimum 2 units maximum 3 unit क्या करना आपको slag करना है starting में and वही 3 unit पर बहुत ज़्यादा focus करना है बाकी 2 unit का क्या करना है sir बाकी 2 unit का आप general में study कर लो जिससे आप own answer लिख सकते हो अगर exam में थोड़ा बहुत लिख क्या होगे किसमें आप ज़्यादा quantity आप quality आप present कर सकते है वो unit आप select करो आप अपने इसाब से क्या क्या दो unit select कर लिया आपने paper button देख लिया objectives proper किया और बाकी 2 unit के compulsory 30 to 35 आपकर question तो आई जाएंगे तो आप क्या होगे easily 50 or 60 cross जाओगे out of 100 तो आप कभी केटी तो लगे के नी प्लस आपके अच्छे mark score होईगे दो unit अच्छे से पढ़ने से अब कैसे आपको पढ़ना दो unit तो जो college में आप पढ़ते हो उस college में जो भी teacher हैंगे particular subjects के लिए वो जो भी आपको पहले पढ़ाएंगे वो ही क्या करना आपको पहले करना है because अभी जो paper है वो university नहीं prepare करता है अभी college prepare करता है तो college के जो teachers रहते हैं वो ही paper prepare करते हैं तो उनको पता रहता है कि हमने जितना पढ़ा है उसी में सही हो question देंगे तो आपको उतना ही उसके हिसाब से क्या करना है study करना है जो आपके teacher ने पढ़ा है उसका note बना लेजिए वही आप study कीजिए जो भी आपने units लेकिया है जिससे आप और अच्छे mark score करोगे exam में तो आपने क्या देख लिया paper pattern देख लिया syllabus भी देख लिया and important questions की बात करें important question में जैसे मैंने बता है कि आपके teacher से में कितना कराया है वो देखो आप और university के last के 2 years paper refer कर लो आपको important question की ज़रुत नहीं पड़ेगी अब बहुत अच्छा mark score करोगे अपने exam में and I'm sure कि ये video बहुत helpful रहेगा and अगर आपको लगता है helpful है तो बहुत अपने दूसरों को साब भी share कीजिए and आपको कुछ अगर doubts है so make sure rider comments thank you so much guys watching video